दिली में आयूजीत विश्व पुस्तक मेले में पूर्व सांसद डीपी यादव ने अपने पुस्तक का विमोचन किया डीपी यादव की किताब वक्त साक्षी है जिसका विमोचन वरस्ट पत्रकार वेट प्रताप वैदिक ने किया इस मौके पर डीपी यादव ने कहा कि इस किताब को उन्होंने जेल में रहती हुए लिखा वक्त के मिलने की बात है कि जहां आदमी को चिंतन करने का विचारों को ताकत देने का मौका मिल जाए वहां उसको अपनी लेखनी के सब्दों को लिख करके समाज तक पहुचाना जाए उन्होंने कहा कि हमारी संस्कृति में भगवान हनुमान को बाहुबली कहा जाता है पुस्तक विबोचन के मौके पर डीपे यादव ने 2024 में लोगसबा चुनाव लड़ने के संके दिये हाला कि साफ लफजों में उन्होंने कुछ नहीं कहा फिलहाल सबकी नजर डीपे यादव के अगले कदम पर है ABP गंगा खबर आपकी जवाँ आपकी